किसान भाइयों, आप सभी का IARI के यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए खेती बाड़ी की अधिक से अधिक जानकारी के लिए। और आज मैं मौसम्बी के बगीचे में खड़ा हूँ और मौसम्बी में बता दूँ आप सभी को कि एक कीड़ा लगता है और हमारे साथ एक विशेषज्ञ हैं जो कि अभी आपको बताएँगे कि कैसे इसको पहचान कर और सही समय पर आप इसका कैसे नियंत्रण कर कर अपने फसलों को बचा सकते हैं।
समय नींबू वर्गीय फल जो मीठे फल हैं, जैसे मौसमी है, माल्टा है, किन्नो है, ग्रेप फ्रूट है, चकोतरा है, ये चूँकि पकने की तरफ बढ़ रहे हैं और संभवतः अक्टूबर से ये पककर तैयार हो जाएँगे। तो इस समय इसमें एक सबसे बड़ी समस्या जो देखने को मिल रही है वो है कि फल मक्खी का प्रकोप। फल मक्खी का जो होता है, ये इस जो हमारा फल होता है इस पे वो अंडे देती है। तो इससे क्या होता है, एक तो बाहरी त्वचा जो है चोटिल हो जाती है जिस पे फफूंद जनित रोग का प्रकोप होता है, और जो वो अंडे देती है वो बाद में लार्वा बन जाते हैं। इससे इसके परिणाम स्वरूप इसके परिणाम स्वरूप जो फल है वो प, पकने से पहले ही गिर जाता है। इससे बहुत ज़्यादा नुकसान होने की संभावना रहती है। तो यहाँ हम ये बताना चाहेंगे कि इस फल मक्खी का प्रकोप को इस समय रोकना बहुत आवश्यक है। तो इसको रोकने के लिए एक सबसे सरल उपाय है, अगर आपके पौधे छोटे हैं और उनमें आप थैली बांध सकते हैं तो एक कपड़े की या कागज़ की थैली बाज़ार में उपलब्ध है, उनको आप लीजिए और जो स्टेपलर होता है उसके सहायता से आप अपने फलों को कवर कर दीजिए। फल को कवर करने से क्या होगा कि नीचे फल खुला रहेगा, चारों तरफ से फल कवर हो जाएगा थैली से, जिससे कि फल मक्खी इस पे अंडे नहीं दे पाएगी और आपके फल सुरक्षित हो जाएँगे। इसके अलावा आप बागों का सफाई का बहुत ध्यान रखें कि ये फल मक्खी जो है ये खरपतवारों में छुपती है। तो सबसे पहले जो आपके बागों में खरपतवार हैं उनका आप नियंत्रण करिए और उसके बाद उसमें एक जो कीटनाशी है इमिडाक्लोप्रिड, उसका सत्रह दशमलव एक प्रतिशत के हिसाब को आप साढ़े तीन से चार मिलीलीटर प्रति दस लीटर पानी में घोलकर अगर खरपतवारों पर उसका छिड़काव करेंगे तो निश्चित तौर से जो इसके जो फल गिरे हुए हैं, जो लार्वी ज़मीन पे है, जो मक्खी है, उसको आप नियंत्रण कर पाएंगे। इसके अलावा सबसे एक और महत्वपूर्ण चीज़ काम आपको करना है, जो जिसको मक्खी ने मार दिया है, जो फल पौधों पे लगे हुए हैं, पीले पड़ रहे हैं या गिर गए हैं, उन फलों को आप इकट्ठा करके या तो नष्ट कर दें या इनको किसी गर्म पानी में उबालकर अगर आप जानवर रखे हुए हैं तो उनको आप चारा में इनका प्रयोग कर सकते हैं, जिससे जो फल मक्खी का लार्वा होगा वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से आप फल मक्खी का नियंत्रण कर सकते हैं और आपको अच्छी उपज मिलेगी।
तो उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो कैसा था कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, इसको लाइक कीजिएगा और अपने किसान साथियों के साथ इसको शेयर कीजिएगा। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे बताए गए एटिक पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपको अधिक जानकारी मिल सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद।